Hello everyone, welcome to all of you at Mobile Pathshala. कैसे हैं आप सभी? I hope guys all of you are doing great and superb. तो आज के सेशन में करने वाले हैं प्रोनाउन के बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। अब जो क्वेश्चंस हैं उनके टाइप्स ये हैं कि वो क्या है, ये आपके सेंटेंस से है। आपको सेंटेंस में फाइंड आउट करना है कि आपका प्रोनाउन का एरर कहाँ है और उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट क्या है कि जो उस एरर को क्या कर दे, करेक्ट कर दे। ये तो हुई बात हमारी। आपके टीचिंग एग्जाम में अगर मैं बात करूँ स्पेसिफिकली यूपी TET की, तो उसमें जो आपका प्रोनाउन का है टॉपिक और उससे जो क्वेश्चन आते हैं वो या तो फिलअप्स के हो सकते हैं या फिर आपको स्पेसिफिक कोई एक वर्ड दे दिया जाएगा और आपको वहां पर आइडेंटिफाई करना होगा कि ये पार्टिकुलर जो नाउन है ये कैसा और किस टाइप का नाउन है, ठीक है। बट हम थोड़ा सा और आगे देखें अगर तो एस्टेट का देखें तो थोड़ा सा डिफिकल्ट कर देता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ जूनियर एडेड असिस्टेंट की तो उसे थोड़ा सा डिफिकल्ट कर देता है। तो हमें क्या करना है, हमें थोड़ा थोड़ा करके बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस करना है, ठीक है। जैसे आगे आगे के जैसे टी जी टी का एग्जाम हो रहा तो उसमें भी हमें हेल्प मिल पाए, है ना। क्लियर है? तो आज आज के जो क्वेश्चन का फॉर्म है वो सेंटेंस फॉर्म है। सेंटेंस से ही हम प्रोनाउन को सीखेंगे और उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट को देखेंगे। क्लियर है? ये तो ये हमारी बात इससे रिलेटेड। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि आप हमारी वेबसाइट mobile pathshala dot com पर ऐसे ही बहुत ही अमेजिंग कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं जब आप हमारी mobile pathshala dot com website पे विजिट करेंगे, ठीक है। आप हमारी एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, मोबाइल पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, जिसके थ्रू आपको बहुत ही अमेजिंग चीजें आपको प्रोवाइड की जाएंगी, mock test and everything, and वो इतने अमेजिंग होंगे जो आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। तो प्ले स्टोर से जाकर के मोबाइल पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और वेब, वेबसाइट पे विजिट करिए जहां पर बहुत ही अमेजिंग कोर्सेज हैं आप अमेजिंग स्टूडेंट्स को के लिए। तो जाइए विजिट करिए और कोर्सेज को एक्सेस करिए। अब क्वेश्चंस करेंगे हम, और जो सेंटेंस के फॉर्म में है तो ये ध्यान से कि आप अपने से रिलेट ना करिएगा कि मेरे एग्जाम का कंटेंट नहीं है तो मैं इसको नहीं देखूंगी या देखूंगा, आपके ही लिए है। हम कॉन्सेप्ट को क्वेश्चंस के थ्रू देखेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, someone who stole my bicycle earlier has now forgotten their spectacles on the table। है ये हमारा, इसमें ये बात की गई है। देखो जब भी ना ये समवन दिया हुआ है, समवन का अगर मैं पूछूं समवन क्या है तो आप बोलोगे प्रोनाउन है, है ना। समवन क्या है? प्रोनाउन है, ठीक है। अब कुछ ऐसे प्रोनाउंस होते हैं ना जिससे हमें पता ही नहीं चलता कि ये आपका जेंडर इसमें क्या है, है ना। जैसे नाउन में जेंडर डिफाइन होता है, मैस्कुलिन है, फेमिनिन है, न्यूटर है, कॉमन है, पता चलता है। लेकिन प्रोनाउन में खास बात क्या है ना कि जब तक ही सी it ना बोलते तब तक हमें पता ही नहीं चलता कि ये आपका कौन सा जेंडर है, ठीक है।
अब ये जो हमारा प्रोनाउन है ये भी आपका कैसा प्रोनाउन हुआ, ये ये आपका इंडेफिनिट प्रोनाउन हुआ, ठीक है। इंडेफिनिट प्रोनाउन जहां पर पता ही नहीं चल रहा है कि कितने लोगों की बात हो रही है और जेंडर कौन सा है इस प्रोनाउन का। तो जब ऐसे प्रोनाउंस होते हैं जो इंडेफिनिट हो, जैसे कि आपका हो गया समवन हो गया, समबडी हो गया, ठीक है, समबडी हो गया, एवरीवन हो गया, एवरीबडी हो गया, ठीक है। तो ये देखो, मैं अभी अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में बताऊं ना, तो जहां भी आप बडी का यूज करोगे, लिखते बॉडी है बोलते बडी है, बडी और वन का यूज करोगे ना, ऐसे प्रोनाउंस के लिए, ऐसे प्रोनाउन की खास बात पता है क्या होती है, जो इंडेफिनिट होते हैं, जो ये वाले प्रोनाउंस होते हैं, इनकी खास बात ये होती है कि इनके साथ में इन, उन, इनके साथ में जो वर्ब आती है वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में आती है। वर्ब जो होती है वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में यूज की जाती है। आप पूछोगे ऐसा क्यों है, उसके पीछे का रीजन ये है ना कि हमें पता नहीं है नंबर ऑफ पीपल कितने हैं, कितने लोगों के लिए यूज किया जाता है, तो इसलिए हमेशा हम क्या यूज करते हैं, हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज करते हैं, ठीक है। अगर पता होता कि यहाँ पर इतने सारे लोगों की बात की गई है जिनको हम काउंट कर सकते हैं वन बाय वन, तो कर देते प्लूरल, बट पता ही नहीं है तो वर्ब को सिंगुलर रखते हैं। दूसरी चीज ये है ना कि इसमें जेंडर भी नहीं पता होता है, और जब जेंडर नहीं पता तो पता क्या करते हैं, हमेशा हम मैस्कुलिन जेंडर का यूज करते हैं, यानी कि जो सब्जेक्ट होगा इनके लिए जो सब्जेक्ट यूज किया जाएगा वो हमेशा क्या होगा, ही होगा, ठीक है। तो अब खास बात यह है कि इन प्रोनाउंस के साथ जो वर्ब होगी वो सिंगुलर होगी, और जो जेंडर स्पेसिफिकली यूज करेंगे वो मैस्कुलिन करेंगे, यानी ही का यूज करेंगे हम, ठीक है। अब देखो, Who stole my bicycle earlier has now forgotten their spectacles. Their क्या है, ये दे का पॉजेसिव फॉर्म है, their दे का पॉजेसिव फॉर्म होता है। तो यहाँ हमें ही का पॉजेसिव फॉर्म यूज करना है, क्योंकि अभी तो बात की थी कि इनके लिए पॉजेसिव फॉर्म हो या आपको सब्जेक्टिव फॉर्म यूज करना हो या ऑब्जेक्टिव फॉर्म प्रोनाउन का यूज किया करना हो, इनके लिए सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव हमेशा क्या होगा, मैस्कुलिन जेंडर ही यूज किया जाएगा, मैस्कुलिन प्रोनाउन ही यूज करोगे। तो ही सब्जेक्टिव है, अब पॉजेसिव क्या होगा, ही का क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा, his spectacles हो जाएगा, है ना। तो यहाँ देयर को हटा के काटो देयर को, और इसकी जगह पर क्या करो, हिज का यूज कर दो, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम। It is me who have never cheated upon you irrespective of the conditions. It is me. अब आप पूछोगे यहाँ पर ये हैव क्यों आया है, क्योंकि ये इसके लिए आया है, ठीक है। हैव किसके लिए आया है, इसके लिए आया है। अच्छा, आप बोलते हो जनरली हम सभी बोलते हैं, हमारी कॉमन मिस्टेक क्या है ना कि हम क्या बोलते हैं, it is me बोलते हैं, my self बोलते हैं, ये गलत फॉर्म है बोलने का। It is I होता है, क्योंकि आप क्या हो, आप सब्जेक्ट हो, अपने आप को आप क्या कर रहे हो, इंट्रोड्यूस कर रहे हो। तो आप सब्जेक्ट हो तो आप ऑब्जेक्ट की तरह अपने आप को क्यों इंट्रोड्यूस करोगे, सब्जेक्ट की जगह तो हम सब्जेक्ट यूज करते हैं ना कि हम ऑब्जेक्ट यूज करते हैं। अब प्रोनाउन का ये जो बेहतरीन कॉन्सेप्ट है ना, इसको ध्यान से देखिएगा, आपको काफी ज्यादा मदद करेगा, बड़ा इंजॉय करोगे आप इसको। मैं बोलती हूँ एकदम कॉन्फिडेंस से बोलती हूँ, ऐसा क्वेश्चन और इसका एक्सप्लेनेशन जैसा आपको पाठशाला पर मिलेगा ना, ऐसा कहीं नहीं मिलेगा। आप देखिए जरा ध्यान से इसको। जैसी बात ये है कि ये जो आपका आई है ये क्या है। चलो मैं इसको बहुत ब्रॉडली अच्छे से समझा देती हूँ ताकि आपको दोबारा इस कॉन्सेप्ट में कोई कंफ्यूजन ना हो। देखो एक तो होता है सब्जेक्टिव प्रोनाउन। सब्जेक्टिव प्रोनाउन यानी कि जिसको आप सब्जेक्ट के प्लेस पर यूज करो। सब्जेक्टिव प्रोनाउन जिसको हम क्या बोलते हैं, नॉमिनेटिव प्रोनाउन बोलते हैं। जैसे इसमें क्या क्या है ना, इसमें आई है, इसमें यू है, इसमें वी है, इसमें शी है, इसमें ही है, और क्या है, इट है, ठीक है, इट है और दे है, ठीक है। चलो दे यहाँ लिख देती हूँ मैं। ये हमारे सब्जेक्ट के प्लेस पर यूज किए जाते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव इनका क्या होता है, इनका ऑब्जेक्टिव, आई का ऑब्जेक्टिव क्या हो जाएगा, मी हो जाएगा, यानी मी जो हमेशा ऑब्जेक्ट के प्लेस पर यूज होगा। यू का ऑब्जेक्ट क्या होता है, यू का ऑब्जेक्ट you ही होता है। वी का ऑब्जेक्ट क्या होगा, अस होगा। शी का ऑब्जेक्ट क्या होगा, हर होगा। ही का ऑब्जेक्ट क्या होगा, हिम होगा। इट का ऑब्जेक्ट it ही होता है, ठीक है। और दे का ऑब्जेक्ट क्या होगा, देम होगा। दे का ऑब्जेक्ट क्या होगा, सही कहा, देम होगा, ठीक है। क्या होगा, देम होगा। चलो यहाँ लिख देती हूँ, ठीक है। तो कॉपी में राइट डाउन करिएगा। अब इनका एक पॉसेसिव फॉर्म भी होता है, इन प्रोनाउन का एक पॉसेसिव फॉर्म होता है, वो पता है क्या होता है इनका पॉसेसिव फॉर्म, माई, मी का क्या हो जाएगा, माइन हो जाएगा। यू का क्या हो जाएगा, योर हो जाएगा। अस का क्या होगा, इनका आवर हो जाएगा, ठीक है। हर का क्या होगा, हर ही रहता है। हिम का क्या होगा, हिज हो जाएगा। इट का क्या होगा, इट्स हो जाएगा, ठीक है, इट्स हो जाएगा। और देम का क्या होता है, दे का क्या हो जाएगा, पॉसेसिव फॉर्म there हो जाएगा, ठीक है, देयर हो जाएगा। तो इसको हम पॉसेसिव प्रोनाउंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पॉसेसिव प्रोनाउंस बोलते हैं। तो <clears throat> चलो पॉसेसिव प्रोनाउन ये हो गया, कॉपी में राइट डाउन करिएगा, बहुत अच्छे से आपको हेल्प करेगा, ठीक है। Subjective pronoun, objective pronoun, possessive pronoun एक होता है, सही सुना होगा आपने, पढ़ा भी होगा इसको बहुत बार एग्जाम। देखो हम बचपन से प्रोनाउन पढ़ते आ रहे हैं तो इससे रिलेटेड कई कॉन्सेप्ट हमको पता ही होंगे, बट अब आज क्वेश्चन है तो डिस्कस तो करना बनता ही है। पॉसेसिव एडजेक्टिव तो सुना ही होगा ना, possessive adjective, possessive adjective, adjective क्या होता है, जो नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करे, यानी कोई भी वर्ड तभी एडजेक्टिव हो सकता है जब उसके बाद क्या हो, एक नाउन आपका प्रोनाउन सॉरी नाउन यूज किया गया हो, ठीक है, नाउन या प्रोनाउन यूज किया गया हो, है ना। क्या कहा मैंने, पॉसेसिव एडजेक्टिव कहा। एडजेक्टिव तभी होगा जब उसके बाद कोई नाउन या प्रोनाउन यूज किया गया हो। भैया एक पॉसेसिव एडजेक्टिव भी होता है, पॉसेसिव एडजेक्टिव भी होता है इन्हीं प्रोनाउंस का। पॉसेसिव एडजेक्टिव, चलो मैं यहाँ लिख देती हूँ, पॉसेसिव एडजेक्टिव लिख देती हूँ मैं, ठीक है। माइन का पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होगा, माई होगा। अब यानी माई लिखा तो इसके बाद एक नाउन आना जरूरी है, ठीक है। अगर मैंने योर लिखा तो इसका पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, योर्स होता है। आवर लिखा तो इसका पॉसेसिव एडजेक्टिव, सॉरी ये आवर्स होगा, इसका पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होगा, आवर होगा। हर है, एक बार ध्यान से देखिएगा, माइन, योर्स है ना, आवर्स, हर्स, his और इट्स, ये आपके पॉसेसिव प्रोनाउंस होते हैं। हम पॉसेसिव एडजेक्टिव डिस्कस कर रहे हैं, माई, योर्स, our, है ना।
Your, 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 our, ठीक है, हर, है ना, हिज और क्या, इट्स। ये आपके क्या है, पॉजेसिव एडजेक्टिव्स है। अच्छा, इसका पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा, इसका पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या होगा? दे तो आपका सब्जेक्टिव होता है, देम आपका क्या होता है, ऑब्जेक्टिव होता है, देयर्स आपका पॉजेसिव प्रोनाउन होता है, और देयर क्या होता है, पॉजेसिव एडजेक्टिव होता है। तो इधर मैं ऐसे कॉर्नर में अगर देयर लिख दूं तो आपको समझ में आएगा। अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो जरूर इस पूरे कॉन्सेप्ट को आप कॉपी में राइट डाउन करोगे, कोई कंफ्यूजन होगी तो आप जरूर मुझे बताओगे, है ना। हाँ, हर टाइम में मैं आपके लिए अवेलेबल हूँ, ठीक है। Subjective, objective, possessive pronoun, possessive pronoun, mine, yours, ours, hers, his, its. Possessive adjective, my, your, our, her, his, its और देयर, ये आपके पॉजेसिव एडजेक्टिव्स है। अब कितनी खास बात है कि इनका यूज कैसे करेंगे। सब्जेक्ट के प्लेस पर यूज करना है तो इनका करो, ऑब्जेक्ट के प्लेस पर यूज करना है तो इनका करो, और अगर सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट के प्लेस पर यूज करना है तो इनका करो। इनके बाद क्या होता है, इनके बाद सीधा एक नाउन आता है, इनके बाद सीधा एक नाउन आएगा, सीधा नाउन आएगा, ध्यान से। My, your, our, her, help के बाद एक नाउन आएगा, इनके बाद कोई भी नाउन नहीं आएगा, ठीक है। चलो अब आते हैं क्वेश्चन पे भैया, इनको राइट डाउन कर लो, ठीक है। आप क्वेश्चन देख लेते हैं, यहीं से क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। It is me who have, भैया सब्जेक्ट के बाद ही तो वर्ब आता है, सब्जेक्ट के बाद ही तो वर्ब आता है, तो ये वर्ब तो सब्जेक्ट के लिए आता है, तो भैया आई क्यों हमने किया है, सॉरी मी क्यों किया है, हमें क्या करना चाहिए, हमें आई करना चाहिए, क्योंकि हम सब्जेक्ट के प्लेस पर हमेशा सब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। It is me नहीं होगा, it is I हो जाएगा, क्योंकि हम अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं as a subject, as a main person, ठीक है। It is I who have never cheated upon you irrespective of the conditions. Next move करेंगे हम। For you and me there is hardly any opportunity opportunity left. अब आपके दिमाग में बहुत कंफ्यूजन होगा, मैं लिख के दे देती हूँ, है ना, है कंफ्यूजन, करेक्ट बोला था मैंने। देखो, for you and me there is hardly any any opportunity left. अब आपको लग रहा होगा ना कि ये जो वर्ब आया है ये इसके लिए आया है और ये सेंटेंस एब्सोल्युटली करेक्ट है, बट आप क्या सोचो, एक बार जरा सोच के देखो। अगर मैं बोलूं अगर मैं बोलूं कि ये अपॉर्चुनिटी जो है ये क्या है, एक नाउन है, ठीक है, और इस सेंटेंस को मैं अगर ऐसे बोलूं, there is hardly any opportunity left for you and me, for you and me, तो ये जो मैं बोल रही हूँ ना, ये क्या बन जाएगा, आपका ऑब्जेक्ट बन जाएगा, और ये सेंटेंस में, ये जो सेंटेंस बनेगा इसमें ये क्या बन जाएगा, नाउन आपका सब्जेक्ट बन जाएगा।
है ना? समझ में आई बात? यानी ये जो आपका यहाँ पर ये पहला वाला जो क्लॉज है, ये पहला वाला क्लॉज आपका क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट बन जाएगा, और ये सेकंड वाला जो क्लॉज है ये आपका सब्जेक्टिव क्लॉज बन जाएगा। कैसे? अगर मैं ऐसे बोलूं there is hardly any opportunity left, समझ में आया? ये जो वर्ब आया है ये इस अपॉर्चुनिटी के लिए आया है, और हम हमेशा वर्ब का यूज सब्जेक्ट के लिए करते हैं, किसी ऑब्जेक्ट के लिए नहीं करते हैं। तो यानी यहाँ तो इस पूरे इस पूरे फ्रेज में जो भी आपके नाउन्स दिए हुए हैं इनके लिए तो कोई वर्ब ही नहीं है, एक ही वर्ब है इज, जो कि एक नाउन के लिए यूज किया गया है। तो यानी ये वाला जो नाउन है ये आपका क्या बन जाता है, ये सब्जेक्ट बन जाता है। तो ये अगर सब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट तो किसी को होना ही चाहिए। तो कौन ऑब्जेक्ट बनेगा भैया? ये ऑब्जेक्ट बनेंगे, यू और मी ऑब्जेक्ट बनेंगे। समझ में आ रही है बात? तो यानी यहाँ जो मी है ये क्या है, सही है। कैसे? क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है। सब्जेक्ट होता तो आई कर देते, सब्जेक्ट होता तो आई कर देते, लेकिन यहाँ पर ये क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट है तो इसको हम you and मी ही करेंगे। ये तो पहली बात हुई कि सब्जेक्ट, हाँ, सब्जेक्ट के बाद सीधा वर्ब आता है और हमेशा वर्ब सब्जेक्ट के लिए यूज किया जाता है, किसी ऑब्जेक्ट के लिए नहीं। तो यहाँ you and मी के लिए इस तो आया नहीं, इस तो आया है सब्जेक्ट अपॉर्चुनिटी के लिए, तो ये तो हमारे ऑब्जेक्ट हो गए। दूसरी चीज ये है कि प्रेपोजिशन के बाद प्रेपोजिशन के बाद कोई भी प्रोनाउन यूज करोगे या कोई नाउन यूज करोगे वो हमेशा प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्टिव फॉर्म होता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव होता है। तो अगर कोई भी प्रोनाउन यूज कर रहे हैं तो हम हमेशा उसको ऑब्जेक्ट में यूज करेंगे। यहाँ जो एंड है ना, ये आपका प्रेपोजिशन है और इसके बाद आपका कोई भी आपका प्रोनाउन होगा तो हमेशा ऑब्जेक्टिव फॉर्म में होगा, यानी कि इस कॉन्सेप्ट से तो आपका मी भी यहाँ पर करेक्ट हो गया। तो इस सेंटेंस में ये सेंटेंस आपका एब्सोल्युटली करेक्ट है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। I will not let Sheila, Rahul and he enter the office premises, ठीक है। अब आप देखो ये जो क्वेश्चन इतना मजेदार क्वेश्चन है ना कि हर एग्जाम में पूछा जाता है, कोई भी एग्जाम में बैठ रहे हो आप, टीचिंग में बैठ रहे हो आप, सी डी एस में बैठ रहे हो, बैंक में बैठ रहे हो, कहीं भी बैठ रहे हो, बस बैठ के अभी इसको देखो, समझो मेरी बात, ठीक है। और ऐसे कॉन्सेप्ट से क्वेश्चंस कोई नहीं पढ़ाता, प्रीवियस क्वेश्चन पे बस बता दिया जाता है कि भाई यहाँ ये पॉइंट है, एरर यहाँ पर है, आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ पॉइंट है, ये यहाँ एरर है, आगे बढ़ते हैं। इतना कॉन्सेप्चुअली कौन आपको डिस्क्राइब करता है? एक ही क्वेश्चन से आप कितने एरर फाइंड आउट करते हो और कितने कॉन्सेप्ट को मैं आपको बताती हूँ जिससे और भी सारे आपके क्वेश्चंस तैयार हो जाते हैं, कितना प्रोडक्टिव है आपके लिए, ठीक है। और आपको किसी भी कॉन्सेप्ट में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। और इन सारे क्वेश्चंस को मैं बहुत ढूंढ के लेके आती हूँ, बहुत अच्छे से इनमें मैं कॉन्सेप्ट तैयार करती हूँ कि ऐसे क्वेश्चंस दूं जो आपके कॉन्सेप्चुअल हो, जिससे आपके कई क्वेश्चंस तैयार हो जाए। ऐसे आप देख लेंगे, ऐसे क्वेश्चंस आपको कहीं मिल जाए तो आप मुझे ला करके दे दीजिएगा, ठीक है, कहीं नहीं मिलने वाले आपको। I will not let Sheila, Rahul and he enter the office premises. आपको बता दूं ये जो लेट है, let, make, और गेट के बाद कभी भी कोई भी प्रोनाउन आएगा, कोई भी प्रोनाउन आएगा तो वो हमेशा किस केस में होगा, ऑब्जेक्टिव केस में होगा, जो मैंने अभी पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था। अब यहाँ देखेंगे आप लेट का यूज हुआ है, शीला भी ऑब्जेक्ट हुई, राहुल भी ऑब्जेक्ट हुए, ही तो सब्जेक्ट है, यानी इसको क्या होना चाहिए, इसको भी आपको ऑब्जेक्ट बनाना होगा, हिम यूज करोगे यहाँ पर। क्लियर है ना इतनी बात? तो आगे बढ़ेंगे हम, यहाँ पर हिम होना चाहिए ना कि यहाँ ही होना चाहिए। Between Ramesh and I there is no love lost. अच्छा देखो यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है, बिटवीन रमेश एंड I, क्या between Ramesh and I subject है या पर या फिर यहाँ पर लव सब्जेक्ट है? अगर लव सब्जेक्ट है तो वर्ब क्या आएगी, लव के अकॉर्डिंग आएगी, तो लव के अकॉर्डिंग यहाँ पर इज का यूज कर दिया गया है, ठीक है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा ऑब्जेक्ट है कौन सा सब्जेक्ट है? अगर आप सेंटेंस को इस तरीके से बोलो there is no love love lost between me and you, तो पता कैसे चलेगा? अब पता क्या चल रहा है इससे, ये पता चल रहा है कि ये वाला जो सेंटेंस है इसमें हमारा एक सब्जेक्ट छिपा हुआ है जो कि क्या है, लव। कैसे पता चला ये सब्जेक्ट है? क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब की यूज वर्ब का यूज किया गया है, ठीक है। और कैसे पता चला ये हमारा क्या है, इतना ये जो फ्रेज है ये हमारा ऑब्जेक्टिव फ्रेज है, क्योंकि यहाँ पर इसके लिए कोई वर्ब ही नहीं है, ठीक है। Between Ramesh and I there is no love lost. अब आप बताइए, मैंने तो आपको बताया था ना कि प्रोनाउन अगर ऑब्जेक्ट की प्लेस पर है तो ऑब्जेक्टिव में रहेगा, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में रहेगा, अगर सब्जेक्ट की प्लेस पर है तो सब्जेक्टिव फॉर्म में रहेगा। तो भैया ये तो ऑब्जेक्टिव प्लेस पे है, तो यानी कि यहाँ पर क्या करो, मी का यूज कर दो, है ना। आप इस तरीके से भी बोल सकते हो there is no love lost between Ramesh and I, Ramesh Ramesh and me, और ऐसे भी बोल सकते हो between Ramesh and I, sorry between Ramesh and me there is no love lost, ठीक है, ऐसे भी बोल सकते हो। तो बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ आई नहीं, यहाँ मी होना चाहिए। एक बार ध्यान दो, ध्यान से देख लीजिए आप लोग, मैंने बहुत गंदा कर दिया बोर्ड। हाँ, बिटवीन मी होगा यहाँ पर, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The U P government will catch the protesters and will make make they all pay the compensation for destroying the public property. U P government क्या करेगी, उनको पकड़ेगी प्रोटेस्टर्स को जो <clears throat> protest कर कर रहे थे, will make they all pay, यानी कि उनसे खामियाजा खामियाजा लेगी, किस चीज के लिए, पब्लिक पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करने के लिए। अब आपको मैंने बताया था ना कि लेट के बाद, मेक के बाद और <clears throat> gate के बाद जब भी कोई प्रोनाउन यूज किया जाएगा तो वो हमेशा किस में रहेगा, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में रहेगा। तो यहाँ मेक के बाद आपका दे आया है और क्या होना चाहिए, देम होना चाहिए। देम क्या है, दे का ऑब्जेक्टिव फॉर्म है। दे क्या, देम क्या है, दे का ऑब्जेक्टिव फॉर्म है, याद से मैंने अभी बताया है, ठीक है। चलो तो यहाँ देम होना चाहिए। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The authority has announce that Sudha Piyush you and I, Sudha Piyush you and I will be promoted next year. Authority ने अनाउंस किया है। चलो अथॉरिटी यहाँ पर नाउन हो गई, इस नाउन के लिए एक वर्ब आया है, अनाउंस किया ये वर्ब है, मेन वर्ब है, ठीक है, क्या किया है, अब ये दूसरा फ्रेज स्टार्ट हो रहा है। इतनी बातें तो ये एक फर्स्ट फ्रेज हो गया, ठीक है, फर्स्ट सेंटेंस हो गया, सॉरी ये फ्रेज नहीं है, ये क्लॉज है, ये पूरा एक फर्स्ट क्लॉज हो गया। Sudha Piyush you and I will be promoted next year. अब आप देख रहे हैं यहाँ पर विल एक क्या है, वर्ब है, और इस वर्ब का सब्जेक्ट कौन है, इस वर्ब का सब्जेक्ट ये हमारा है, Sudha Piyush you and I हमारे इस वर्ब के सब्जेक्ट है। अगर कोई वर्ब किसी सब्जेक्ट के लिए यूज किया गया है तो हम उस सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट तो बनाएंगे नहीं, उस सब्जेक्ट को सब्जेक्ट ही रहने देंगे। यानी कि इस सेंटेंस की अगर मैं पार्टिकुलरली बात करूं Sudha Piyush you and I की, तो ये सेंटेंस में एकदम करेक्ट है। यहाँ हम एंड को क्या कर सकते हैं, एंड के बाद जो आई यूज हुआ है इसको हम मी नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या है, सब्जेक्टिव प्रोनाउन है और सब्जेक्ट के प्लेस पर इसको यूज किया गया है। ठीक है, चलो अब बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम। Have you got all the members of the family and I the ticket for the new show? ठीक है, have you got, have के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, यहाँ यू आपका सब्जेक्ट है और you subject है तो यहाँ प्लूरल वर्ब आया है। ऑल the members, सारे मेंबर्स के बाद ऑल के बाद आपका प्लूरल नाउन भी मेंबर्स आया है, ऑफ the family, family का, and I, have you got all the, have you got all the members of the family and I, I क्या यहाँ पर सब्जेक्ट है कि ऑब्जेक्ट है, जरा बताइएगा। सब्जेक्ट कौन है, यू है, यू है तो इसके लिए वर्ब भी आया है प्लूरल, ठीक है, बट यहाँ जो आपका आई यूज हुआ है ये कोई सब्जेक्ट थोड़ी ना है यहाँ का, ये तो ऑब्जेक्ट है उनके लिए, किसके लिए, फैमिली और मेरे लिए। अब यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बन जाता है, और अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसको ऑब्जेक्टिव फॉर्म में रखो, इसको सब्जेक्ट बनाने की क्या जरूरत है, इसको आप सब्जेक्ट नहीं बना सकता। हाँ ठीक है, चलो मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। I, he and you have made maximum profit this month. ठीक है, I, he and you have made maximum profit this month. अब ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, साथ में इससे रिलेटेड अब ये जो क्वेश्चन है सच में बता दूं तो ये हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, I, he and you you have made maximum profit, have तो आया है इन्हीं uh, पूरे सब्जेक्ट के लिए, ठीक है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। अब ये दिया हुआ है, ये जो यहाँ पर प्रोनाउन का फॉर्मेशन दिया है आई, ही एंड you का, ठीक है, ये हम गलत तरीके से यूज करते हैं। खासकर प्रोनाउन में जो आपका चैप्टर है वहां आप देखोगे कि एक होता है पॉजिटिव आइडिया, एक होता है नेगेटिव आइडिया। ठीक है, पॉजिटिव आइडिया में जो प्रोनाउन का अपना फॉर्मेशन होता है फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन का, वो हम कैसे यूज करते हैं देखिए। जब भी किसी हम पॉजिटिव आइडिया की बात करते हैं ना, तो हम करते हैं प्रोनाउन का जो स्ट्रक्चर होगा उसको हम करेंगे टू थ्री वन के उसमें, यानी कि पहले हम सेकंड पर्सन का यूज करेंगे, थर्ड पर्सन का यूज करेंगे, उसके बाद फिर हम फर्स्ट पर्सन का यूज करेंगे। और जब भी कोई नेगेटिव आइडिया होगा तो हम क्या करेंगे, वन टू थ्री का फॉर्मेट फॉलो करेंगे। पहले फर्स्ट पर्सन होगा, then second person होगा, then third person होगा। अब यहाँ अगर मैं बात करूँ तो प्रॉफिट की बात हो रही है, प्रॉफिट तो बहुत अच्छी बात है, तो प्रॉफिट अगर अच्छी बात है, पॉजिटिव आइडिया है, तो क्या फॉर्मेशन क्या होना चाहिए, टू थ्री वन का फॉलो होना चाहिए। यहाँ तो फर्स्ट, थर्ड और सेकंड का फॉलो हुआ है, तो गलत है ना। तो यानी कि हम इसको कैसे करेक्ट कर सकते हैं, हमें क्या करना चाहिए, हमें टू थ्री वन फॉलो करना चाहिए क्योंकि पॉजिटिव आइडिया की बात हो रही है। तो यू क्या हो जाएगा, ठीक है, चलिए, हाँ, यू क्या हो जाएगा, you you he and I, ठीक है, you he and I have made maximum profit this month, ठीक है। बढ़ेंगे टेंथ क्वेश्चन की तरफ। Can you ever imagine a situation where they may make good without you and she? Can you ever imagine, you क्या है, इस क्वेश्चन का सब्जेक्ट है, यू इस क्वेश्चन का सब्जेक्ट है। एवर इमेजिन अ सिचुएशन, एक ऐसी स्थिति का इमेजिनेशन आप कर सकते हो वेयर they में कि वो कर सके, अच्छा अच्छा कर सके, किसके बिना, आपके बिना और तुम्हारे बिना, यानी उसके और तुम्हारे बिना। आप क्या ऐसी सिचुएशन इमेजिन कर सकते हो कि ऐसा हो सकता है? आप देखो प्रोनाउन का एरर ढूंढ रहे हैं तो प्रोनाउन में ही कुछ खामियां हो सकती हैं। यू तो आपका सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव दोनों होता है, गलती तो इसमें है, ये आपका क्या है, ये ऑब्जेक्ट के प्लेस पर यूज किया गया है और ऑब्जेक्टिव फॉर्म में है। I am sorry, I mean ये जो सेंटेंस है इसका ऑब्जेक्ट क्या है, ये you and she है। तो यू में तो कोई गलत बात नहीं क्योंकि यू आपका सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट दोनों होता है, लेकिन शी आपका सब्जेक्टिव प्रोनाउन है और इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, हर होता है, ठीक है। तो यहाँ शी नहीं होगा, क्या होगा, हर होगा। क्लियर है इतनी बात? बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। For you and I there is no food left in the bucket. Left, ठीक है, लेफ्ट यानी कि छूटा हुआ, ठीक है, लिफ्ट होगा उठाना। फॉर you and I, मेरे लिए और तुम्हारे लिए, there is no food. अब आपको बता दूं इस सेंटेंस का जो सब्जेक्ट है वो क्या है, फूड है, और इस फूड के लिए क्या आया है, वर्ब आया है जो कि क्या है, इज है, ठीक है। So there is no food, there is no food, ये देयर किसको इंट्रोड्यूस कर रहा है, इस फूड को इंट्रोड्यूस कर रहा है, यानी ये इसको, और इसके लिए जो वर्ब है ये इज है। अब इसका ऑब्जेक्ट क्या है, ये है इसका ऑब्जेक्ट। अगर ये इसका ऑब्जेक्ट है तो यहाँ आई को सब्जेक्ट नहीं, हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन यहाँ इसके लिए यूज करेंगे। क्या हो जाएगा, आई का ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन मी हो जाएगा, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Did you get Mohan, Sheila and he wrong? Well she wasn't ever.
Did you get, अभी तो आपको बताया था कि जहां भी बात हम किसकी करेंगे, गेट की करेंगे, मेक की करेंगे और किसकी करेंगे, लेट की करेंगे। तो ये जो ऐसे वर्ब्स हैं, इन वर्ब्स के बाद कोई भी प्रोनाउन किसमें आएगा, ऑब्जेक्टिव केस में आएगा, ठीक है। कभी भी कोई भी एग्जाम हो, एक क्वेश्चन तो पूछ ली पूछ ही लिया जाता है, ठीक है। Did you get Mohan Sheila, चलो मोहन तो आपका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों होता है, बट यहाँ पर एज अ ऑब्जेक्टिव इसको मान लिया गया है। शीला भी ऑब्जेक्टिव है एंड he क्या है, सब्जेक्टिव है, इसको काटो, यहाँ क्या करो, हिम करो। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम। ट्वेल्व थर्टीन पे he going there was not appreciated and he had to make them understand. Make के बाद objective pronoun, okay, it's okay. Now what, where is the error? Error in this, in the first part. How, कैसे आप फाइंड आउट करोगे, how you will find out? देखो भाई <clears throat> ये जो आपका यहाँ दिया गया है इसी में एरर है। जब भी वर्ब में आप I N G use करते हो तो ये क्या बन जाता है, जेरेंड बन जाता है, ठीक है, जेरेंड बन जाता है। और जेरेंड का काम क्या है, किसी भी सेंटेंस में नाउन की तरह फंक्शन करना, ठीक है, नाउन की तरह फंक्शन करना। अब यहाँ भी जब भी हम जेरेंड के पहले कोई भी प्रोनाउन यूज करते हैं उसको हमेशा हम पॉजेसिव फॉर्म में यूज करते हैं, ठीक है, पॉजेसिव प्रोनाउन यूज करते हैं। वहां पर जेरेंड के पहले कोई भी प्रोनाउन होगा वो हमेशा पॉजेसिव फॉर्म में होगा। ये ही क्या है, ये तो सब्जेक्टिव प्रोनाउन है। अच्छा, ही का पॉजेसिव प्रोनाउन क्या होता है, क्या बताया था हमने, हिज बताया था। बहुत बढ़िया आप लोग बता रहे हैं। तो ये क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा, ठीक है। His going there was not appreciated and he had to make them understand. बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Of all the friends I have, जितने भी दोस्त हमारे हैं उनमें से Mohan, Rohan and her will not go there. जितने भी दोस्त हैं उनमें से will not go there, कौन कौन नहीं जा रहा है, मोहन, रोहन और वो नहीं जा रही है, ठीक है। अब ये जो विल आया है, ये विल किसके लिए आया है, ये हमारे सब्जेक्ट्स के लिए आया है। ये हमारे किसके लिए आया, सब्जेक्ट। आपको देखना पड़ेगा प्रोनाउन के चैप्टर में कि वर्ब किसके लिए आया है। अगर वर्ब जिसके लिए भी आया है वो हमारा सब्जेक्ट होगा, उस प्रोनाउन को सब्जेक्टिव की तरह यूज करो, और वर्ब जिनके लिए नहीं आया है उस प्रोनाउन को आप ऑब्जेक्टिव की तरह यूज करो। अब ये जो वर्ब will आया है ना, ये हमारे इस सब्जेक्टिव के सब्जेक्टिव वर्ड्स के लिए आया है। तो मोहन तो सब्जेक्टिव है, रोहन भी सब्जेक्टिव है, हर क्या है, पॉजेसिव है और ऑब्जेक्टिव है। तो इसको आप क्या कर दोगे, इसको आप सब्जेक्टिव केस में यूज करोगे, यानी क्या हो जाएगा, शी हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is correct. ये सेंटेंस तो आपको एकदम बेहतरीन, इतना अच्छा, इतना खूबसूरत सेंटेंस, इतना अमेजिंग सेंटेंस है कि चलिए बताइए फटाफट से क्या होगा इसमें, क्या कौन सा फॉर्म, कौन सा सेंटेंस करेक्ट है, बताओ। I help her as much as she, I help her as much as she. चलो आई आपका क्या है, सब्जेक्टिव है, चलो यहाँ हमने यूज किया। हर क्या है, ये आपका पॉजेसिव है, उसकी मदद। अगर मैं बोलूं I help her, मैंने उसकी मदद करी, एज मच जितना मैंने, जितना वो की, शी। चलो इसको थोड़ा सा नेमिंग कर देते हैं इसकी। आई की, आई को मान लो क्या, आई को कविता मान लो, कविता, आई को कविता माना है मैंने, ठीक है। हर को मैंने मान लिया सविता, हर को क्या माना मैंने, सविता मान लिया फॉर एग्जाम्पल। और आप देखोगे मैंने she, सी को मैंने एक नाम दिया, शी को मैंने नाम दिया कविता, सविता और विनीता, चलो विनीता नाम दे दिया। अब इस नाम को जरा एक बार अपने से पढ़ के देखेंगे, है ना। Kavita helps, Kavita helps Savita as much as Vinita does, जितना कविता सविता की मदद की, जितना की कितना की, जितना विनीता करती है, ठीक है। I help यानी कविता हेल्प्स हर, उस किसकी, सविता की, जितना की जो है विनीता ने किया है, जितना विनीता ने किया है। यहाँ शी, यहाँ हर, कुछ भी कर सकते हो। ये दोनों सेंटेंसेस आपके क्या है, करेक्ट है। I help her as much as she does, ये भी आपका करेक्ट है, ठीक है, ये भी करेक्ट है। I help her as much as hers, hers हम नहीं कर सकते, हर्स क्या है, यहाँ पर गलत हो जाता है। I help her as much as hers नहीं होगा। हम सब्जेक्टिव यहाँ और ये पॉजेसिव फॉर्म क्यों यूज कर रहे थे, क्योंकि इसके बाद एक वर्ब आपको यूज करना ही करना है, है ना, एक वर्ब यहाँ पर यूज करना है। और ये हर्स क्या है, ये तो आपका पॉजेसिव प्रोनाउन है, पॉजेसिव प्रोनाउन के बाद कोई वर्ब नहीं आता, इसलिए ये क्या हो जाता है यहाँ पर गलत हो जाता है। एक बार आप इनको लेकर के जब पढ़ेंगे ना, आई, कविता, सविता और विनीता को रख करके, आपको ये सेंटेंस बहुत बेहतरीन समझ में आएगा। अगर अभी नहीं समझ में आया है आपको तो आप जरा मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, तब मैं और अच्छे से इसको डिफाइन कर दूंगी। फिलहाल मैंने अपनी पूरी कोशिश करी कि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। ध्यान से कि आपके पॉजेसिव प्रोनाउन के बाद कोई वर्ब नहीं आता है और हमें इसके बाद कोई एक वर्ब की जरूरत है, तो इसलिए हम पॉजेसिव फॉर्म नहीं यूज करेंगे, यानी कि आपका डी वाला जो यहाँ पर सेंटेंस है वो क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। सिक्सटीन क्वेश्चन पे मूव करेंगे। These books are Sheila's and your, then why Alok wanted to take them, ठीक है। These books, ये जो किताबें हैं वो किसकी है, शीला की है। एपोस्ट्रोफी का मतलब क्या होता है, का, यानी ऑफ, ठीक है। या तो आप एस का यूज करो या तो आप ऑफ का यूज करो, एक तो एक ही करना है। These books are Sheila's, ये किताबें शीला की हैं और तुम्हारी हैं, और तुम्हारी हैं। देखो भाई, जब आप योर्स करोगे ना तो योर्स के बाद आप कोई नाउन या प्रोनाउन यूज नहीं करोगे, लेकिन जब आप योर करोगे ना तो ये योर आपका क्या बन जाता है, ये आपका एडजेक्टिव है, कैसा पॉजेसिव है, इसके बाद एक नाउन आना चाहिए, और अगर आपने नहीं यूज किया तो गलत हो जाएगा। योर्स फादर नहीं बोलते, your father बोलते हो। क्या बोलते हो? Your father बोलते हो। तो यानी कि योर के बाद एक नाउन तो आना जरूरी है, तो योर के बाद एक नाउन यहाँ यूज करो।
तो यहाँ इसी का मिसिंग था, यानी कि क्या हो जाएगा, your books हो जाएगा। तो शीलाज एंड your book करो, ठीक है, Sheila's and your book. Then why Alok wanted to take them, फिर आलोक उसको क्यों लेना चाहता था। सिक्स सेवनटीन पे whatever is dull can not gain the confidence of teachers because no one loves dull student. जितने भी स्टूडेंट्स डल होते हैं, यानी जो बहुत ज्यादा दब्बू टाइप के स्टूडेंट्स होते हैं, उनमें कॉन्फिडेंस नहीं होता और टीचर्स इसलिए ऐसे स्टूडेंट्स को प्यार नहीं करते, उनको मानते नहीं है, ठीक है। अब देखो इसमें क्या गलती हो सकती है, what ever भी आपका क्या एक प्रोनाउन है और जो किसके लिए आता है, हमेशा नॉन लिविंग के लिए आता है, ठीक है। और अगर हमें किसी ह्यूमन को ट्रीट करना होगा तो हम क्या यूज करते हैं, हम who use करते हैं या फिर हुम यूज करते हैं या फिर who ever use करते हैं, ठीक है, who ever. तो यहाँ क्या होना चाहिए, what ever नहीं होना चाहिए, यहाँ who ever होना चाहिए, जो भी है, है ना, who ever, who ever के यानी कि जो भी लोग हैं, ह्यूमन बींग्स हैं, हु जो यानी पर्सन, what ever हम हमेशा थिंग्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। बढ़ेंगे एटीन क्वेश्चन की तरफ। Once she asked her teachers that what happened when the English left India forever. यहाँ लैंग्वेज की बात नहीं की गई है, the English का मतलब होता है इंग्लैंड के लोग, है ना, the Britishian people. Once she asked, एक बार उसने पूछा अपने टीचर से, that what, that और व्हाट का यूज नहीं करोगे साथ में, व्हाट खुद एक कंजंक्शन होता है और एक कंजंक्शन ऑलरेडी आपने यूज कर दिया है, so why you will use another conjunction, यानी दैट भी कंजंक्शन है, व्हाट भी कंजंक्शन है, तो either you uh, you either you use what और दैट, एक ही यूज करो, तो दैट नहीं होगा, क्या होगा, what use होगा, ठीक है। चलो अब क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया है तो इसलिए हम व्हाट करेंगे, अगर यहाँ क्वेश्चन ना पूछा होता, एक एसर्टिव सेंटेंस होता तो दैट आराम से कर सकते थे। बढ़ेंगे नाइनटीन पे, Alok is the boy, Alok ऐसा लड़का है, and who reads his book when we sleep at night, जब भी हम सोते हैं तो आलोक लड़का जो है वो पढ़ता है, ठीक है। एंड who, अरे भाई हिंदी में जरा बोल के देखो, आलोक ऐसा लड़का है और वो नहीं, आलोक ऐसा लड़का है जो पढ़ता है रात में जब हम सोते हैं, आलोक ऐसा लड़का है और वो पढ़ता है जब हम रात में सोते हैं, गलत हो जाएगा। आलोक ऐसा लड़का है जो रात में पढ़ता है, यानी एंड को यहाँ से रिमूव करो, ठीक है। ये who, what, that जो होते हैं ना, ये रिलेटिव प्रोनाउंस होते हैं, हम सेंटेंस में एक रिलेटिव प्रोनाउन यूज करेंगे, अठारह नहीं करेंगे। गलती यहाँ भी होती है और इस कॉन्सेप्ट को अगर आप आराम से देख रहे हो तो आपको चीजें समझ में आ रही हैं, है ना, बिल्कुल। तो एंड या फिर who, and या फिर who, Alok is the boy and reads, गलत हो जाता है ना, सेंटेंस ही नहीं सही से सेंस दे रहा है। Alok is the boy who reads his book when he when we sleep at night, ठीक है। चलो, <clears throat> when I saw a baby, जब हमने बच्चे को देखा, I was unable to say, मैं नहीं बोल सकी कि वो लड़का है या फिर लड़की है। तो अब बेबी देखो, ये जो आपका बेबी है ना, स्पेसिफिकली इसको हम जो है कॉमन नाउन में यूज करते हैं, बट ये कभी कभी ना आपका न्यूटर न्यूटर जेंडर में ही <clears throat> यूज किया जाता है। ये तो आपका कॉमन हुआ। तो कभी कभी हम बेबी जो वर्ड है इसको न्यूटर जेंडर भी मानते हैं, ठीक है। और जब न्यूटर जेंडर मानते हैं, क्यों मानते हैं? क्योंकि हम स्पेसिफिकली बोल नहीं पाते ना कि बेबी वर्ड जो है ये आपका लड़का है या लड़की है, डिफाइन नहीं कर सकते, राइट। तो जब डिफाइन नहीं कर सकते तो हम अब, क्योंकि मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि कॉमन नाउन भी है और न्यूटर भी है, कॉमन भी है न्यूटर है, और जनरली बेबी आपका न्यूटर ही माना जाता है इंग्लिश में। अच्छा एक बात बताओ, न्यूटर के लिए पॉजेसिव फॉर्म क्या आएगा? इट्स ही तो आएगा, सॉरी it's आएगा, I T S, ठीक है। When I saw baby, जब मैंने बच्चे को देखा, बच्चे को देखा, बच्चा आपका कॉमन न्यूटर दोनों होता है। I was unable to say whether she was a girl और नॉट. अब हम डिफाइन नहीं करते कर सकते तो शी का यूज नहीं कर सकते ना, हम डिफाइन ही नहीं कर करेंगे कि जब वो लड़की है लड़का है तो फिर हम क्या यूज करेंगे, यहाँ पर इट का यूज करेंगे, ठीक है। It was a girl और <clears throat> नॉट, कि वो लड़की है या फिर लड़का है, हम नहीं डिफाइन कर सकते, ठीक है। तो ट्वेंटी क्वेश्चंस हो चुके हैं। प्रोनाउन का फर्स्ट पार्ट ये है, जरूर देखिए। कोई भी कॉन्सेप्ट आपका डाउट डाउट में है आप किसी भी कॉन्सेप्ट को लेकर के, तो मुझे जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में, और लिंक को प्लीज शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के बीच में, जहां भी आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, लिंक को शेयर करिए। और अगर आपको वीडियो कैसी लगी ये भी बताइए। अब आते हैं हम अपने इंपॉर्टेंट बात पे। इंपॉर्टेंट बात ये है कि Mobile pathshala की वेबसाइट पे अमेजिंग कोर्सेज हैं आपके अपने एग्जाम्स को, जिस जिस एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कोर्सेज को जाइए परचेज करिए, और Mobile pathshala का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करिए। वहां भी आपको अमेजिंग मॉक टेस्ट और काफी इंफॉर्मेशन जो वेबसाइट पर आपको मिल रही है आप वो एप्लीकेशन पर एक्सेस कर सकते हैं। तो दोनों चीजों पर आप जाइए, विजिट करिए और <clears throat> ठीक है, और अपनी तैयारी स्टार्ट करिए। Thank you so much, bye bye and take care guys.